दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Akshayvashisht चैनल पर। इस चैनल पर मैं Akshayvashisht आपको ऐसे पैरानॉर्मल इंसिडेंट और एक्टिविटीज़ के बारे में बताता हूँ जो हमारे फॉलोअर और सब्सक्राइबर हमारे साथ शेयर करते हैं। instagram आईडी, gmail आईडी और अब एक ऐसा फ़ोन नंबर जो हमने अपनी instagram आईडी पर अटैच कर दिया और आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा इंसिडेंट हुआ हो तो आप हमें शेयर कर सकते हैं। मैं Akshayvashisht उसे नैरेट करूंगा अपनी आवाज़ में। आज की जो स्टोरी हमें श्रुति ने बताई है, जो कि lonavala के आसपास रहने वाली है, और उन्होंने एक ऐसा जिक्र मेरे सामने छेड़ा जिसको सुनने के बाद मुझे काफ़ी रिसर्च करनी पड़ी। रिसर्च करने के बाद मेरे सामने एक नाम आया जिसका नाम था आयशा विला। आयशा विला जो कि मुंबई के lonavala में बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है और प्रसिद्ध होने का जो रीज़न है वो है आयशा विला के अंदर खड़ी एक गाड़ी जो कि 50 साल पहले से वहाँ पर खड़ी है। अगर मैं रिसर्च के अकॉर्डिंग जाता हूँ और श्रुति की कहानी के अकॉर्डिंग जाता हूँ तो श्रुति की कहानी को मैं बाद में रखूँगा क्योंकि वो बहुत ही लाजवाब है। पहले हम थोड़ा सा जान लेते हैं कि lonavala में ऐसा क्या हुआ था कि ये लोकेशन जो आयशा विला है ये इतनी ज़्यादा haunted और पैरानॉर्मल मानी जाती है। आज से 50 साल पहले वहाँ पर एक बहुत ही अमीर फैमिली रहती थी जो कि क्रिश्चियन फैमिली से थी और वहाँ के जो आसपास वाले लोग थे वो उन फैमिली से बहुत ही ज़्यादा जलते थे क्योंकि वो इतनी ज़्यादा अमीर फैमिली थी कि उनका कारोबार दूसरे देशों में भी फैला हुआ था। वहाँ पर एक फ़ादर थे जो कि आयशा के फादर थे, आयशा की मदर थी और आयशा उस घर में रहा करते थे। पहले वो बाहर रहते थे। काफ़ी टाइम के रिसर्च के बाद उन्होंने सोचा कि यार अब हमने बिज़नेस में बहुत ज़्यादा ट्राई कर लिया है, क्यों ना थोड़ा नेचर की तरफ चलते हैं। तो उन्होंने मुंबई के lonavala में एक जगह ली, एक घर लिया जहाँ पर वो लोग रहा करते थे। उनके इस वेलनेस और हेल्दी लाइफ को देखकर वहाँ के लोग बहुत ही ज़्यादा जले करते थे और उसका रीज़न था क्योंकि उन्होंने कुछ ही टाइम में आज से 50 साल पहले royce रॉयल गाड़ी ली थी जो कि अपने टाइम में बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव थी। और 50 साल पहले जहाँ लोग साइकिल और बाइक्स अफोर्ड नहीं कर पाते थे, इन लोगों ने एक ऐसी गाड़ी खरीद के वहाँ खड़ी कर दी थी जिसको देखकर अक्सर लोग जला करते थे। और इसी वजह से वहाँ पर एक ऐसी दुर्घटना हुई जो आज तक lonavala के लोग अपनी नज़रों के आगे देख रहे हैं। आज से 50 साल पहले जब ये लोग lonavala के उस घर में शिफ्ट हुए थे तो कोई भी लोग जो था इनसे आपस में बात नहीं किया करता था। और आयशा जब वहाँ पर बच्ची हुआ करती थी 17 से 18 साल की, उसके साथ भी कोई भी नहीं खेलता था, जो कि एक बहुत ही अजीब चीज़ सोचने वाली है कि अगर फैमिलीज़ वहाँ पर रह रही हैं और कोई बच्चे के साथ नहीं खेल रही है तो एक सीधा सीधा ये संकेत है कि फैमिली मेम्बर्स ने अपने बच्चों को मना किया है कि तुम लोग आयशा के साथ नहीं खेलोगे, और सिर्फ इस रीज़न की वजह से क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा था। आयशा के जो मम्मी पापा थे अगर वो कभी घर के बाहर निकलते थे तो लोग उनको देखकर मुंह मोड़ लेते थे। अक्सर ऐसा नहीं हुआ करता है कॉलोनीज़ में।
जब वहाँ पर सब कुछ सही चल रहा था, आयशा अपनी लाइफ बहुत अच्छे से व्यतीत कर रही थी, तब एक रात की बात है, कुल 25 से 30 लोग झुंड में एकदम से आयशा के घर में घुस जाते हैं और घर में घुसने के बाद वहाँ पर आयशा के मम्मी पापा को बुरी तरीके से पीटना शुरू कर देते हैं। और रीज़न आप जानते हैं, पैसा, पैसे की जलन। जब वो आयशा के मम्मी पापा को मार रहे थे तो वो इतनी बुरी तरीके से मार देते हैं कि वो आयशा के मम्मी पापा को जान से ही मार देते हैं और उस घर में आग लगा देते हैं। लेकिन आग लगाते टाइम उन्हें वहाँ पर आयशा दिख जाती है, तो उनमें कुछ जो लोग थे जो बहुत ही ज़्यादा गंदी नज़र के थे, वो आयशा के साथ बहुत ज़्यादा दुष्कर्म करते हैं और आयशा को भी वहाँ पर जान से मार देते हैं। एट the and वो उस घर को पूरी तरीके से आग लगा देते हैं और वहाँ पर जो royce रॉय खड़ी थी, जो गाड़ी खड़ी थी, उसको भी बुरी तरीके से तोड़ फोड़ देते हैं और ये मुद्दा वहीं ख़त्म हो जाता है। लकीर जैसी जो मूवी आई थी जिसमें एक्टर्स थे, उन लोगों ने भी वहाँ पर शूट किया है। लेकिन अब जो आप स्टोरी सुनने वाले हो वो इस पूरी वीडियो को एक टर्निंग पॉइंट देती है। royce रॉय जो वहाँ पर उस घर में खड़ी थी, कहते हैं वहाँ पर कुछ टाइम बाद आयशा की स्पिरिट को देखा गया। आयशा जो कि 17-18 साल की थी, वो उस गाड़ी में बैठी देखी गई। कहते हैं वहाँ पर एक बच्चा था जो 12 से 13 साल का था और उसने आयशा को उस टाइम पर देखा था जब आयशा वहाँ रहा करती थी। वो उस घर के सामने खेल रहा था और गाड़ी में उसे आयशा बैठी दिखी। उसने पूरे मोहल्ले में हाहाकार मचा दी। अपने मम्मी पापा को बताया कि मैंने आयशा को बैठे देखा है, आपने मुझे ये बताया था कि आयशा और उसके मम्मी पापा यहाँ से जा चुके हैं, तो उस गाड़ी में कौन बैठा है? आप बिलीव नहीं करोगे, जब पूरा मोहल्ला उठ के आया, सबने देखा तो सबको आयशा वहाँ बैठी दिखी। सब लोगों ने उस गाड़ी पर पत्थर फेंके, डर के मारे, और उस पूरे मोहल्ले में जो है एक तरीके का सन्नाटा बिखर गया। डर के मारे लोगों ने घर के बाहर निकलना बंद कर दिया। काफ़ी टाइम तक लोग जो थे घर के बाहर नहीं निकलते थे। फिर लोगों ने सोचा कि एक स्पिरिट ही तो है, क्या ही ज़्यादा कर लेगी। लोगों ने उस घर में दोबारा घुसने का सोचा, लोग उस घर में घुसे और royce रॉय गाड़ी के पूरे के पूरे टुकड़े कर दिए। गाड़ी का सारा सामान कोई अपने घर पे ले गया, कोई इंजन अपने घर पे ले गया, कोई दरवाज़ा अपने घर पे ले गया। और अगली सुबह जब उन्होंने उठ के देखा तो वो गाड़ी अपने आप सलामत दोबारा बन चुकी थी। इस चीज़ को वहाँ के जो ऊंचे लोग थे उन्होंने पुलिस में रिपोर्ट की कि भाई ये गाड़ी को काट पीट दिया और ये गाड़ी फिर दोबारा अपने आप से बन गई। पुलिस वहाँ पर आई, पुलिस वालों ने उस गाड़ी को बाहर निकाला और वो पुलिस चौकी में लेके चले गए। अगली सुबह वो गाड़ी दोबारा वापस आ गई। अब बहुत सारे व्लॉगर्स हैं जो उस लोकेशन पर रात को जाते हैं और जिन्होंने ये भी बताया कि कुछ लोगों ने कहा कि उन्हें कुछ फील नहीं होता, कुछ लोगों ने कहा बहुत स्पूकी फील होता है, लेकिन आयशा आज भी वहाँ के लोगों को उस गाड़ी में बैठी दिखती है और उस घर में आगे पीछे घूमती दिखती है। अब आते हैं श्रुति के किस्से पे। श्रुति ने बताया कि lonavala में वो आयशा विला से जस्ट 15-20 मिनट दूरी पर आती है। जब उसका लास्ट बर्थडे था 2023 अप्रैल की बात है, तो उसके बहुत सारे दोस्त आए थे जो आयशा विला के बारे में रात को बात कर रहे थे। जैसे एक माहौल बन जाता है, वैसे ही वो सब वहाँ पे बैठ के बर्थडे के बाद बात कर रहे थे, सारे जो पेरेंट्स थे उनके वो अलग थे एक जगह पे। तो इन्होंने डिसाइड किया कि हम जब जाएंगे वापस तो आयशा विला एक बार होते जाएंगे। तो उसमें एक लड़का था जिसका नाम था मृदुल। मृदुल जो कि बहुत शरारती था। श्रुति ने बताया कि वो इतना ज़्यादा शरारती था, अगर उसको कोई चीज़ मना करी जाए वो वही करता था। सबने मृदुल को मना करा था कि आयशा विला में मत जाना, वहाँ पर ऐसे ऐसे इंसिडेंट होते हैं। और मृदुल जो था वो कैसे ना कैसे जब जा रहे थे तो उसने आयशा विला को टाप कर अंदर घुसा और उस गाड़ी में जाकर बैठ गया। अब यहाँ तक तो ठीक था, उसने पूरे घर को एक्सप्लोर करा, जबकि दो बच्चे बाहर खड़े होके ये सब कुछ देख रहे थे। श्रुति तेईस साल की है और उसके जो साथ में मृदुल था और उसके दो दोस्त थे वो भी तेईस चौबीस के थे। मृदुल ने बाद में बताया जब वो घर के अंदर गया था तो उसे एक लड़की दिखी थी जो उसे इशारे से बोल रही थी कि बाहर चले जाओ। मृदुल चुपचाप बाहर आ गया और जब मृदुल बाहर आया तो वहाँ पर जो गाड़ी का गेट खुला था और मृदुल के तो दोस्तों ने भी ये देखा कि जो गाड़ी का गेट खुला था वो उनके सामने भटाक बहुत तेज़ी से बंद हुआ। ये चीज़ देखकर वो बहुत ज़्यादा डर गए और वहाँ से भाग गए थे। श्रुति ने बताया कि मृदुल की कम से कम एक महीने तक तबीयत ख़राब रही थी और हर सपने में उसे वो लड़की इशारा करती थी कि अब आयशा विला में कभी मत आना। सबसे पहले तो मैं आयशा के लिए ये बोलना चाहूँगा कि जो उसके साथ हुआ ये बहुत ही ज़्यादा गलत हुआ और कामना करूँगा उनकी आत्मा को शांति मिले। अगर वो अभी भी lonavala में आयशा विला में है तो उनकी आत्मा को शांति मिले। और कमेंट सेक्शन में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी आयशा के लिए कुछ अच्छा लिखें ताकि उन्हें शांति मिले, उन्हें मुक्ति मिले, अगर वो ऐसी लोकेशन पे अभी भी फंसी हुई है। कहा जाता है कि आयशा को उस गाड़ी से बहुत ज़्यादा प्यार था, अपनी गाड़ी के साथ वो बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करती थी, गाड़ी में बहुत ज़्यादा घूमना पसंद करती थी, इसीलिए आज तक वो गाड़ी वहीं खड़ी है और कोई भी उसका बाल बाका नहीं कर पाया। बहुत लोगों ने उसे हटाने की कोशिश की लेकिन वो रोल्स royce है, वो आज भी वहीं की वहीं खड़ी है और उसके साथ लोग फ़ोटो क्लिक कराते हैं लेकिन दो से ज़्यादा फ़ोटो क्लिक वो नहीं करवा पाते। कहते कि जब तीसरी चौथी फ़ोटो क्लिक करते हैं तो उनका फ़ोन स्विच ऑफ हो जाता है। मतलब आयशा की प्रेजेंस आज भी वहाँ पर है और वो इस चीज़ को वहाँ पर दिखाती है कि मेरी गाड़ी से मजाक मत करो और उस घर में आना बिल्कुल ओपन है। लेकिन मैं फिर भी आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो lonavala से हो तो मत एक्सप्लोर करना, ऐसी जगह पे जाना बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है। श्रुति ने ये चीज़ बताई, मैंने उसकी रिकॉर्डिंग अटैच नहीं की क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ऐसे रिवील करना बहुत सही होगा, क्योंकि उसने बताया कि उसके मम्मी पापा बहुत वेल नोन है lonavala में, तो उनके मम्मी पापा तक ये चीज़ जा सकती है। तो इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। आप हमारे instagram यूट्यूब को जो प्यार दे रहे हो उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। अगर आपके साथ कोई ऐसी एक्टिविटी हुई है तो आप स्क्रीन पे दिए नंबर पे हमें भेज सकते हैं, मैं Akshayvashisht उसे नैरेट करूँगा। इंस्टा पे हमें फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कीजिए और याद से बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलना ताकि हमारी नई वीडियो आप तक आए तो वो पहुँचे और आप सबसे पहले देख पाएँ। नेक्स्ट वीडियो आ रही है, तब तक के लिए stay tuned with the channel.